So hi guys watching educative vk. तो यार आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं IEM के बारे में, Indian Institute of Engineering and Management Kolkata Salt Lake में जो सिचुएटेड है उस कॉलेज का रिव्यू करेंगे, जानेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट डिटेल्स उस कॉलेज के बारे में और बहुत कुछ इस वीडियो में आपको सबको पता चलने वाला है। तो जो भी चैनल में पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना कि आपको ऐसे ही अपडेट्स टाइम टाइम में मिलता ही रहे, सबसे पहला बात। और किसी का भी Counselling Guidance के लिए हेल्प लेना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में देख लेना, साथ ही साथ Direct Admission के रिगार्डिंग कुछ भी जानना हो तो डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हो। ये इंपॉर्टेंट थिंग्स मैं आप सबको बता देता हूँ। सबसे पहले बात कर लें जो ये इंस्टीट्यूट है इसके बारे में, तो इसके बारे में आज हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं वो देख लो। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे इसका लोकेशन क्या है और कुछ इसका हिस्ट्री वगैरह, थोड़ा सा रैंकिंग्स देखने वाले हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट रैंकिंग्स है, इसने क्या हासिल किया है, मीन्स इसका क्या रैंकिंग है, क्योंकि ये एक्चुअल में वेस्ट बंगाल का नंबर वन कॉलेज अभी के हिसाब से है। क्योंकि आप जब टॉप टेन वाला अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो जाकर देख लेना, ऑलरेडी मैंने डाल दिया है, जिन्होंने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको दिख भी रहा होगा स्क्रीन में, जाकर देख लेना। उसमें आपको दिखेगा अभी एक नंबर पे मैंने IEM को रखा है। इसका रीज़न में मैंने बताया क्योंकि इसका प्लेसमेंट बहुत सही चल रहा है, साथ ही साथ इसका बहुत कुछ मतलब जो रैंकिंग वगैरह वो भी बहुत सही है अभी के हिसाब से बाकी सबके कॉलेजेस के मुकाबले। पहले ये वन में नहीं था बट आस्ते आस्ते ये वन में आ चुका है। उसके बाद रैंकिंग्स हो गया, डिपार्टमेंट्स के बारे में जानेंगे, फीस स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट जो आप सबको जानना बहुत ज़रूरी है, सीट मैट्रिक्स क्या रहता है, WBJEE का कट ऑफ, JEE Mains का कट ऑफ, JEE Mains वाले जिनको भी प्रॉब्लम वो उनका भी क्लियर होगा। साथ ही साथ फॉरेन टाइप्स, इनका जो बहुत सारा है कि इस कॉलेज में जाने के बाद आपको फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में जाने का भी मौका मिलता है, तो वो बहुत किसी को पता नहीं होगा, वो भी मैं बताऊँगा। प्लेसमेंट्स को अच्छा से देखेंगे और कैंपस लाइफ देखेंगे। तो ओवरऑल व्यू होने वाला थ्री सिक्सटी डिग्री में, तो वीडियो को छोड़कर मत जाना, अच्छा से देखना और शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा यार, सबको शेयर करो, जिसको पता नहीं उसको पता चले, और ये चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर दो। सबसे पहले बात ये कर लें कि ये जो IEM है, I M, IEM Kolkata, इसमें एडमिशन यार बेसिकली थ्री मोड्स में होता है, दो नहीं तीन मोड में। कैसा कैसे? पहले होता है आपका WBJEE, जिसमें मेजर पार्ट जो सीट है वो होता है जो WBJEE के अंडर आता है, जिससे हम लोग देखेंगे आगे। और इसके बाद सेकंड नंबर में आता है JEE Mains। जब JEE Mains का काउंसलिंग WBJEE में होता है तो उससे भी सीट ये फुलफिल होता है, वो लगभग दस परसेंट के लग अकॉर्डिंग मीन्स दस परसेंट ही होता है सीट्स जो JEE Mains के लिए रहता है। और कुछ सीट्स इंस्टीट्यूट खुद बचा कर रखती है, जो प्राइवेट कॉलेजेस है और जो टॉप कॉलेजेस है, वो क्या करती है, वो सीट्स को डायरेक्टली स्टूडेंट्स को देती है एट अ पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है, उसके बोलते हैं Direct Admission. तो ये तीन प्रोसेस है। Direct Admission means management quota जो होता है, हर एक इंस्टीट्यूट का अपना अपना मैनेजमेंट कोटा होता है, तो वो आप यहाँ से डायरेक्टली अवेल कर सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं WBJEE के बारे में, JEE Mains के बारे में, दोनों देखेंगे हम लोग क्या कट ऑफ है क्या नहीं। और जिसको भी Direct Admission के बारे में जानना हो कि इंस्टीट्यूट में कैसे Direct Admission मिलेगा और कैसे मिल सकता है, तो आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, कॉल कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, गूगल फॉर्म फिल कर सकते हो। आपको किसी भी ऑप्शन में कोई भी क्लियर कुछ भी जानना हो तो सब कुछ क्लियरिटी हो जाएगा। तो मैंने सब कुछ आपको बताया है, सारा मेथड, जिससे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा।
इसके बाद जानते हैं हम लोग इसका लोकेशन क्या है। देखो तो इसका लोकेशन ऑब्वियसली आपको दिख रहा होगा सॉल्ट लेक में है, ठीक है। और ये इसका एड्रेस है, आप देख सकते हो गूगल करके भी। और ये जो इंस्टीट्यूट यार ये 1989 से स्टेब्लिश्ड था, ठीक है, मकाउट के अंदर ये आता है, मीन्स मकाउट जो है उसका एफिलिएशन मकाउट से। और अगर यहाँ पे कुछ देख सकते हैं, यहाँ पे स्टैट्स मैंने कुछ दिया है कि रेलवे स्टेशन के कितना दूर है सियालदह स्टेशन से एंड एयरपोर्ट से ये कितना दूर है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग सबसे पहले इनका रैंकिंग। तो सबसे बड़ा बात यह है कि ये एनबीए ग्रेडेड है सारे मीन्स के ब्रांचेस, और नैक ग्रेड ए कॉलेज है। ये दोनों सर्टिफिकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजेस को भी ये ग्रेडेशन नहीं मिलता, खास करके नैक और एनबीए का, तो इसमें है। साथ ही साथ एनआईएफ रैंकिंग आपको दिख रहा होगा करेंटली यहाँ पे, ठीक है, ये एनआरएफ रैंकिंग भी इसका है और साथ ही साथ आपको बहुत सारे रैंकिंग्स दिख रहा होगा। ये सब प्राइवेट रैंकिंग्स है, मोस्टली मैटर करता है ये वाला इंपॉर्टेंट है, बाकी सब आप देखना चाहो तो देख सकते हो, मोस्टली ये मैटर करता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे आते हैं हम लोग बात करेंगे इसके बाद डिपार्टमेंट्स की, सबसे इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे सिर्फ इंजीनियरिंग ही नहीं होता है बीटेक, यहाँ पे बहुत सारे मीन्स डिपार्टमेंट्स भी हैं, आपको दिख रहा होगा। ये तो आप सारे इंजीनियरिंग के हैं, सीएससी वगैरह। इसके बाद आपको एमबीए मिल जाएगा, एमसीए मिल जाएगा, बीबीए मिल जाएगा, बीसीए मिल जाएगा और ह्यूमैनिटीज़ मीन्स आर्ट्स वगैरह भी मिल जाएंगे। तो ये बहुत सारा ब्रांचेस है। और यहाँ पे आपको मैकेनिकल ही मिलेगा, सिविल नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल ही है, जिससे इस वजह से इसका प्लेसमेंट परसेंटेज हाई है, क्योंकि सिविल कोर ब्रांचेस का प्लेसमेंट थोड़ा लो चलता है, तो उन्होंने ये रखा नहीं। ये बहुत दिमाग वाला काम है, ठीक है, अपना प्लेसमेंट को अच्छा करने का। तो जो भी हो, बट ये सही है। और आपको किसी में भी एडमिशन के बारे में जानना हो तो आप कॉल करके देख सकते हो, पूछ सकते हो, आपको स्क्रीन में नंबर दिख रहा होगा। बात कर ले आगे हम फीस स्ट्रक्चर की, तो फीस स्ट्रक्चर आपको स्क्रीन में दिख रहा है कि फीस स्ट्रक्चर हमें, मैंने बस बीटेक का ही बताया, हर एक का नहीं, सिर्फ अभी बीटेक के बच्चे सबके मोस्टली देख रहे हैं इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो at the time of admission आपको दिख रहा होगा कुछ अमाउंट लगता है, बाकी सारा हर एक सेमेस्टर वाइज है अभी के लिए। एंड टी एफ डब्ल्यू का ये फी है ऑल, ठीक है, टी एफ डब्ल्यू का कम लगता है। प्लस यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्जेस भी, हॉस्टल चार्जेस वगैरह है और कुछ रिफंडेबल कॉशन मनी है, जो कॉशन मनी जो हॉस्टल्स में रहते हैं उनके लिए। तो ये कोर्स का करिकुलम है और हॉस्टल का करिकुलम अलग है, मीन्स हॉस्टल का तो अलग फी लगेगा। तो ये आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने सारा दिया है, ये सारा ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने दिया है, इसलिए आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो कुछ भी, आप वेबसाइट में भी जाकर चेक कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं हम लोग सीट मैट्रिक्स सबसे इंपॉर्टेंट। तो सीट मैट्रिक्स की बात कर ले तो हर एक ब्रांचेस में अगर देखोगे जो बीटेक के हैं वहाँ पे JEE Mains का सीट आपको दिख रहा होगा बहुत कम है, क्योंकि JEE Mains obviously ten percent seats ही रहता है। और ये टोटल सीट्स हैं, इसको ऐसे आप माइनस कर दोगे तो आपको डब्ल्यू का सीट्स मिल जाएगा। तो बस मैंने ओवरऑल एक आइडिया आपको दे दिया है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सी एस सी में बहुत ज़्यादा सीट है ऑब्वियसली, क्योंकि एडमिशन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, प्रॉफिट भी ज़्यादा होता है इंस्टीट्यूट का, इसलिए सीट्स भी ज़्यादा है। और यहाँ पे आपको C S C, artificial intelligence, इसके बाद आई ओ टी, साइबर सिक्योरिटी बहुत सारे मिल जाएंगे। एथिकल हैकिंग भी, सॉरी एथिकल हैकिंग नहीं, इलेक्ट्रॉनिक्स है, सॉरी एथिकल हैकिंग नहीं है, इलेक्ट्रिकल है, and electronics and computing engineering, communication engineering भी है, मीन्स ई सी भी और ट्रिपल ई दोनों है यहाँ पे, और I T I mechanical है। तो ये लगभग आपका सीट्स है, वो कोर में दिख रहा होगा सीट्स बहुत कम होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं है। अब देख लेते हैं WBJEE का ब्रांच वाइज कट ऑफ आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात मैं बता दूं कि यहाँ जो ब्रांच वाइज आपको दिख रहा होगा ओबीसी वगैरह में नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि ये प्राइवेट कॉलेज है तो ये सब कोटा वो रखते नहीं है। सिर्फ आपको TFW मिलेगा और आपको ओपन का ही मिलेगा। तो आप देख सकते हो रैंक अच्छा खासा जाता है 8000 तक CS वगैरह, CSBS के लिए। CSBS का रैंक बहुत नीचे जाता है CS का कैटेगरी में, CS का कैटेगरी में। वैसे ही आप मेन CSC जब देखोगे तो बहुत कम होगा, 2000 तक है, ठीक है। ये राउंड 3 का कट ऑफ मैं बता रहा हूँ और ये सेम आगे की ब्रांचेस के लिए आप देख सकते हो। यहाँ पे TFW का आपको कट ऑफ दिख रहा होगा और बाकी सबका नहीं होता है क्योंकि सब जनरल की तरह ही ट्रीट होते हैं। यहाँ पे ऑल इंडिया कोटा से यहाँ पे होता है, मतलब जब आपका WBJEE counselling होता है तो ठीक है। तो अदर स्टेट वाले भी होंगे या होम स्टेट वाले भी होंगे। होम स्टेट वाले सिर्फ TFW ही अवेल कर सकते हैं, बाकी सारों को अदर स्टेट जैसा ही ट्रीट किया जाता है यहाँ पे, मतलब क्योंकि ऐसा कुछ है, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज है तो इसमें कुछ नहीं होता है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं, ये सारा अलग अलग ब्रांचेस है, आप देख सकते हो। अब इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो चाहो तो, ठीक है, और आप इसे देख भी सकते हो। मैं हर एक को डिस्प्ले नहीं करूँगा क्योंकि बहुत टाइम जाएगा इसमें। अब बात कर रहे थे JEE Mains का कट ऑफ बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप इसका ओपनिंग रैंक मत देखना, सारे का क्लोजिंग रैंक देखना, देखो कितना तक में क्लोज हुआ है। तो इस हिसाब से अपना परसेंटाइल आप देख सकते हो कितने परसेंटाइल में अगर आपका रैंक लाई कर रहा है तो आपको IIM मिल सकता है। यहाँ पे, यहाँ पे आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन ये बहुत अप डाउन होता है, इसके ऊपर आप भरोसा नहीं कर सकते हो। WBJEE का रैंकिंग मीन्स कट ऑफ को आप एक बार देख भी सकते हो, बट JEE Mains में आप डिपेंड नहीं कर सकते हो, डिपेंडिंग ऑन द कैंडिडेट्स ये बढ़ता घटता रहता है। सो इसलिए आप देख रहे हो कि यहाँ पे 375 से शुरू हुआ लेकिन इतना कम में बंद हो गया, तो यही डिपेंड करता है। ये बहुत ही रैपिड चेंज होता है क्योंकि ये पहले तो सब कुछ फिल्टर आउट हो जाता है, उसके बाद स्टेट में आते हैं ना, इसीलिए तो वो बस आप एक रेफरेंस के लिए जा सकते हो, उस पर बिलीव मत करना। WBJEE में आप देख सकते हो वो एकदम सही है, उससे ज़्यादा ही मतलब अंतर नहीं आएगा। अब आज बात कर लेते हैं अब्रॉड का, जो यहाँ पे प्रोग्राम चलता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे दो प्रोग्राम्स होते हैं, study abroad program and three content program. ये दो प्रोग्राम्स में आप अब्रॉड में पढ़ सकते हो अगर आप इसमें एडमिशन लेते हो। उसके बाद इसका अलग फ़ी वगैरह लगता है, उसके हिसाब से वो सारा आप देख सकते हो। बट ये इन्फॉर्मेशन है कि आप यहाँ पे ये भी ऑप्शन होता है, जो कि बहुत अच्छी बात है क्योंकि इनका फॉरेन टाइप्स है और बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स के साथ MOU भी साइंड है, तो ये बताता है कि ये इंस्टीट्यूट बहुत सही है। समझ में आया? प्लेसमेंट्स की बात कर लो, सबसे इंपॉर्टेंट भैया प्लेसमेंट्स क्या होगा। तो प्लेसमेंट्स की बात करें, यहाँ पे दिख रहा होगा आपका हाईएस्ट 32 LPA गया है, ऑफर्ड हुआ है 8 स्टूडेंट्स को अमेजॉन से SD के लिए, एवरेज पैकेज 7 LPA है, प्लेसमेंट परसेंट 90% है, और भी बहुत सारा आपको दिख रहा होगा 7.5 LPA TCS R&D के लिए मिला है, और ये बहुत सारे अलग अलग ब्रांचेस को सबसे हाईएस्ट 32 LPA ही गया है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अडोबी, विप्रो, विप्रो कॉग्निजेंट वगैरह तो चलो मास रिक्रूटर है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे बार्कले हो गया, उसके बाद ये गूगल ऑफ कैंपस हुआ है, लेकिन ओरेकल, अडोबी, इन्फोसिस, ये असेंचर भी, चलो असेंचर, PwC, ये सब जो कंपनीज है बहुत कम इंस्टीट्यूट में जाती है, जो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। सो यही बात है कि ऑन कैंपस में आपको बहुत सारा अपॉर्चुनिटीज मिल जा रहा है। ऑफ कैंपस तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ऑफ कैंपस तो मिलता है नहीं मिलता डिपेंड करता है, बट ऑन कैंपस आपको मिल रहा है ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है।
तो आई होप आपको सबको दिख रहा होगा, कुछ भी देख सकते हो आप इसका वेबसाइट में भी जाके, ठीक है। प्लेसमेंट्स का डेटा अब बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको बस कैंपस लाइफ में आप सबको दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, बहुत किसी ने नहीं देखा होगा इसका इंस्टीट्यूट को, तो देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है। ये आपका स्पोर्ट्स का फैसिलिटी वगैरह है। और यहीं पे हम लोग आज का वीडियो एंड करते हैं बहुत ही जल्दी, क्योंकि यार टाइम बहुत कम है। ऑब्वियसली बहुत सारा टाइम लगता है रिव्यू करने में, बट मैंने शॉर्ट में किया है कि आप सबका टाइम ज़्यादा ना लगे, आपको इन्फॉर्मेशन ज़्यादा मिले। कुछ भी डाउट होता है तो कमेंट करना, डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, Direct Admission से जाना हो तो कॉल करके पूछ सकते हो, कुछ भी क्वेरी हो। और ये बहुत ही अच्छा कॉलेज है, इसलिए वन नंबर में है, क्योंकि इसका मैंने सब कुछ बताया, प्लेसमेंट भी बहुत सही है, रैंकिंग्स भी बहुत सही है, प्लस टाइप्स वगैरह बहुत सारा है, तो आपको बहुत ऑफर करता है। मेन मुद्दा होता है हम लोग का प्लेसमेंट लेना, सबसे इंपॉर्टेंट वही है। तो उसको देखते हुए मैंने ऑब्वियसली टॉप टेन का रैंक बनाया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के गाइस, तब तक के लिए ध्यान रखना, ख्याल रखना। बाय।